इंटरफेस है आप यहां से जाके और प्रोग्राम पे जाके यहां पे Microsoft पे जाके और यहां से वर्ड बोल सकते हैं इस सारे स्टैप्स है इनको मैं बाद में description में देखुआ है तो वहां से डाउनुट कर लेना ठीक है तो यह तो पहला इंटरफेस है इसमें देखो सबसे उपर आता है टाइटल बार यहां पर आयर होगा वहां देखके रहना यह टाइटल बार ठीक है इस टाइटल बार में टूल मिल जाते हैं एक यह सेव जैसे आप प्रोजेक्ट बर करते जा रहे हो करते जा रहे हो जो पुछ भी लिख रहे हो आपको इस पर दबाऊंगे सेव तो यह सेव हो जाएगी ठीक है अभी मैंने फाइल बनाई नहीं कर रहा हूं यह अंडो अगला अंडो मतलब जैसे अभी मैंने जो यह जाता है एक यह रीडो मतलब मतलब स्का ओच इसका अफटर स्टैब यह काम करने जाए उसके बाद आते था यह ना रिबन नहीं पूरा इसको हम लोग बोलीके पुरा रिबन टैब है इसमें बहुत से त्याब आते हैं इसमें मेस्ज़्य हमारे 6 जाब घिवन है काम करन अलग अलग टैप बहुत सारे होते हैं हमारे में कितने है 1 2 3 4 5 6 7 सेवन का नाम है एक का नाम है अगले का नाम इंसर्ट पेज लियाउट प्रेंस मिलिंग रिवीव और क्लोड में जो टैप सोते हैं वह हर में सेम रहेंगे पर कुछ-कुछ अलग हो जाएंगे टैप से कर यह पाइल है यह थाब में एंके बारे में आगे पाइब के यह नियुक्त हैं अलग ओप सों कर सकते हैं कर दो जाय कोãyबंटेर करें खरी हमत्व कर सकते हैं più में चीजे मिलेंगे जिससे हम अपने जो लुक है वर्ड की उसको हम लुक को अच्छा बनाइगे तो जैसे अब मैं पहले एक पारग्राफ लेता हूँ जिसे प्रम प्रमर मृले से प्रमर मृती लेकि झाकर लेना है झाय हुआ है उब तैप में पहले ही अप्रिय के बारे में बता यह बोड वण कहले हैं या option है किया लोग तो इसमें ना चीजे आते हैं काट, कापी पेस्ट ये तीन चीजे हम लोग हम लोग जो है था। हम उस इसने स्वाट की काट की इससे यूज करते हैं नॉर्मली पिलोट के वी क्या है क्लिद्बोट का क्या है कंट्रोल his Ahh अगले सेक्सिना अब मतलब लिखने का तरीका यह जो लिखा हुआ है यह ओ एन किस तरीके से लिखा है यह फॉंट है सारे अगर मैं है नंबर भी लिखू तो यह भी फॉंट बाना जाएगा ट्रिक है लिखने का स्टाइल एक एक्चली में बोलुग है तो यह फॉंट जो सेक्षिन है यह फॉंट समझ तो ही समझ जाना चाहिए कि यह पूरा फॉ सबसे पहले हमें चीजे एडिट करने से पहले उसको सिलेक करना पड़ता है ठीक है अब मैं जैसे इतने एरिया को सिलेक्ट करता हूं सिलेक्ट करने के बातना मैं इसमें फॉंट सिंच करता हूं जैसे यह फॉंट हो गया यह फॉंट हो गया यह देखो अलग जैसे जैसे मै इस तरीके से यह फॉंट है अब फॉंट का साइज हमें चोटा चोटा दिख रहा है इसका मैं साइज बढ़ाना चाहता हूं इसी फॉंट पे तो मैं इसको सिलेट करूँगा इतने को इस पे जाँगा और अपने साइज के नंबर के साब से मैं इसे एड़ पे जारहे हूं कि तो कम होगा जितना अगया कि बढ़ता जाऊँगा तो यह भी बढ़ता जाए जाया समझ दिए थे मैंनुरी भी टाइब कार सकता हूँ जैसे है 600 तो चीजा है अब यह है जो ऐसा सब पर्दर जायो चीजे निंबर से ज्यादा यह तीरों बहुत काम की चाहिए इनके सॉर्कट की होते हैं पोल्ड का होता है कंट्रोल भी देखें माउस पॉंटर रखेंगे तेरे से तो उसका नीचे आजाएगा नाम लिखा हुआ इटैलिक का आई का कंट्रोल आई और अंडर लाइन का अगर कंट्रोज उच्छी अंडलाइन में हम लोग अपनी अंडलाइन से वह थे ऑफिला है यह है इससे क्या होगा ना स्टाइक थू से हम दो इसको दबाएंगे तो देखो कि कट गया कि कट किया मतलब जैसे हमें कोई चीज में एडिट करना हो कि यह बड़ नहीं आना है तो हम इसके बाद यह पापर लगाने के लिए है यह हमें अभी काम करने है आगे पढ़ेंगे इसको काम काएगा तब तक के लिए अब यह देखिए यहां पर आगया हमारा टेक्स्ट इफ अब इसको गौल करना जूम करकर रिखा देता हूं इसकी यहां पर सैड होई आ रही है लिखें की टेक्स्ट इफेक्ट है इन में टेक्स्ट में जादा मस्ट मस्ट इफेक्ट काल सकता है हम यहां से अगर मैं चुनू बहुत सारे हैं आउटलाइन चुनू तो यह कुछ अल और यह नीचे वाल जो अर्यवन इसको दबाउँगा साइड में एक तम बगल में हलका एयरो इसको दबंगा रहता है इसके बाद आता है जब font का color है वो चीज़ हो जाएगा कि मैं इसको select करूँ पहले मुझे select करना पड़ेगा जैसे मैंने एक तरह एतना एरिया को select करा अब मैं इसके click करूँगा तो देखो एक second यह हो नी रहा तो देखो हमारा जो फॉंट का color हो चेंज हो गया दिख रहा है मैं रेड करूँगा तो यह रेड हो जागा अब मैं इस प्रक्ट भी देख सकता हूँ अलके-लके-बूरेगा साइड में नीचे साइड ओके-डैन यह रेजर क्लियर फॉर्मेटिंग है अगर मैं जैसे मैंने यह सारी फॉर्मेटिंग का रखे इनको मैं select करके इस पर क्लिक कर दूँगा जितनी भी फॉर्मेटिंग हो रखी थी वह सब हट जाएगी यह डिलीट हो जाएगी अगर मैं राइट साइड पर करूँ लेफ्ट साइड पर सोरी यह यहां से स्टार्ट होगा जिदर एरो मेरा अच्छे तरीके से पर मैं अगर यह वाला करूँ राइट साइड वाला तो यह देखो तो सब्सक्रूंत हो देखता है और गॉयक्न वीच में यह हैं अगे आगे सेंटर है जस्टिफाइज से क्या होगा ना फिल हो जाएगा लाइन वाइस फिल हो जाएगा ओके जैसे हमारा लग टॉपिक्स पर लग शिम्बल देना चाहते हैं तो हम यह से सेलेट करके सिंबल पर पॉइंट करना वह दे सकते हैं यहां से अगला पैरग्राफ सुरू है जाता है यह नंबर बुलेट्स दे सकते हैं इसमें कोई कंफ्यूजन नीच है बिल्कल भी ठीक है अगे जाके काम आएगा मैं कुछ और टूल बता दो जैसे कि यह पहले में में कलर ले दूँ जैसे में ले रहा हूं यह तो यह मैं जितना सेलेक्ट करूंगा उस पर क्लिक करूंगा तो यह उसके पीछे का कलर चेंज कर देगा समझ रहे हो फॉंट कलर में क्या कर रहा था यह कोंट का कलर चेंज कर रहा था जो लिखा था और यह कंदर रा बैकगरों के लौट क्लेंज कर रहा है ॐकै unpredict i ॥ क्यों पत्रेजिस और अ बचैनले में हम अहने खुआ है इसके बाद स्टाइल्स है कि हम अभी देख लिए थे हमें अपने स्टाइल बनाने के लिए यहां से स्टाइल्स लेंगे तो फिर हमारी ग्रामेटिकल मिस्टेक भी कम होगी जैसे हमने बाइचांस कल्ती से स्टाइल नहीं डाला अब पूरा सेंटेंस लिए तो जहां जाया कैपिटल आना चाहिए था महां कैपिटल कर देगा तो यह स्टाइल का काम है बाखी यहां से हम लोग और भी फॉन्ट के स्टाइल दून सकते हैं जैसे कि मैं जाओं और फिर म मैं जाओं तो मुझे अलग-अलग ओफिस के साब से फॉन्ट में जाएंगे पैरग्राफी स्पेसिंग यह अभी काम की तो नहीं है पर मैं बाद में बता हुआ इसको ठीक है जब आगे काम होगा तो यह था हमारा पहला हों टैल इसके बारे में जितनी वह प्रैक्टिस करे तो इस हिसाब से हम लोग काम करेंगे तैन अभी के लिए से इतना ही हां मैं यह भी बता दू यह एडिटिंग वाला सेक्शन है इसमें क्या होगा ना माइंड कर सकते हम अब मालो यह जो संटैंस है यह बहुत बढ़ा है मुझे इसमें से एक गैलरी सब्द है वोट बना है है तो मुझे करुँगा है आब इसमें लिखा होगा यह दोर्वा माउरी अपाले fry खाले और एलए रूख करता बहुत परकार मुझे आफ़ोड घ्रली तैन रिंधे और आपनाल कि किसको थनकही क्रूंत है कि किसद्वाद मून में कि करदूगा ओछ थार रिखा कार थार त तो हमने देखा था जहाँ जाँ गैलरी थी वहाँ मून भी खा गया तेन यह सिलेक्ट है यह तो हम लोग हमें सिलेक्ट करना ऐसे अभी आता है इसलिए हम इसका सिलेक्ट का यूज नहीं करते हैं आज के लिए बस इतना ही